हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? मैं रंजीत सिंह हाजिर हूं अपने एक नए वीडियो के साथ और स्वागत है आपका अपने चैनल RanjeetTechnicalGuruji में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं AWPL कंपनी के प्रोडक्ट्स के ऊपर वीडियो बनाता रहता हूं और प्रोडक्ट्स में क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं उन सभी के बारे में आपको बताता रहता हूं। और दोस्तों, जैसी AWPL के प्रोडक्ट्स की नॉलेज आपको हमारे इस चैनल पर प्रोवाइड करी जा रही है, ऐसी किसी भी चैनल पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, मेरा मानना है कि अगर कोई यूट्यूबर किसी प्रोडक्ट्स के बारे में नॉलेज लेता है और उसे एक ही वीडियो में पूरी जानकारी मिलनी चाहिए। तो दोस्तों, प्रोडक्ट्स के प्रति हमारे वीडियो में संपूर्ण जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों, आज का हमारा जो वीडियो है वह है AWPL कंपनी के new launched product X golden milk powder के ऊपर। तो दोस्तों, वीडियो बहुत मेहनत से बनता है और वीडियो को एंड तक वॉच करें। तो दोस्तों, चलो देखते हैं कि AWPL कंपनी के एक्स golden milk powder में क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं और वह इंग्रेडिएंट्स हमारे शरीर को क्या-क्या फायदा पहुंचाते हैं। तो चलो दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ।
तो दोस्तों, हमारे AWPL कंपनी के product X golden milk powder में किसी भी तरह के केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो दोस्तों, हमारे आज के product X golden milk powder में क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, आइए उनके बारे में भी जान लेते हैं। नंबर एक हल्दी, नंबर दो शतावरी, नंबर तीन दालचीनी, नंबर चार जायफल, नंबर पाँच सफ़ेद मूसली, नंबर छः अश्वगंधा, नंबर सात इलायची, नंबर आठ मुलट्ठी, नंबर नौ स्किम्ड मिल्क, नंबर दस सोया एक्सट्रैक्ट, नंबर ग्यारह शुगर, नंबर बारह केसर, नंबर तेरह शिलाजीत। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर एक्स golden milk powder को तैयार किया गया है। तो चलो दोस्तों, देखते हैं कि यह इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या फ़ायदा पहुंचाते हैं। नंबर एक, हल्दी के फ़ायदे। लीवर डिटॉक्स करने में लाभकारी है। लीवर के विषाक्त तत्व निकालने और लीवर को डिटॉक्सीफाइड करने में हल्दी सहायक है। हल्दी में एंटी डायबिटिक गुण पाया जाता है, जो मधुमेह के रोग में भी लाभदायक है। हल्दी का महत्वपूर्ण घटक करक्यूमिन एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होने के साथ साथ इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एजेंट का भी काम करता है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। हल्दी में एंटी कैंसर गुण भी पाया जाता है। इसमें एंटी नियोप्लास्टिक ट्यूमर से बचाव के गुण भी मौजूद हैं। हल्दी मनुष्य के वजन को नियंत्रित रखती है। हल्दी पाचन संबंधी गैस और अपच, अल्जाइमर, चिंता और डिप्रेशन, महिलाओं में मासिक धर्म के समय अधिक दर्द व पेट में ऐंठन, गठिया, घाव संबंधी व सोराइसिस जैसी बीमारियों में भी लाभदायक है। हल्दी के फायदे बहुत हैं। खांसी से लेकर कील मुहासों की समस्या में भी लाभकारी है। नंबर दो, शतावरी के फायदे।
शतावरी एंटीऑक्सीडेंट तत्व से भरपूर होती है, जो दिल की बीमारियों से बचाने में फायदेमंद है। इसके इस्तेमाल से त्वचा चमकदार बनती है, झुर्रियों को दूर करती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट ग्लूटाथियोन होता है, जो मुहासों से भी बचाता है। गैस्ट्रिक यानी पेट की समस्याओं को ठीक करता है। तनाव और चिंता से छुटकारा दिलाती है। महिलाओं में स्तन के दूध उत्पादन में वृद्धि करती है। सांस की नली में अच्छा कार्य करता है और मूत्रवर्धक के रूप में कार्य करती है। अपच को दूर करती है, सेक्स क्षमता को बढ़ाती है और बवासीर में भी असरदार है। नंबर तीन, दालचीनी के फायदे। दालचीनी जिसे तवाक भी बोला जाता है, दालचीनी का पेड़ हमेशा हरा भरा होता है। दालचीनी के पेड़ से हमेशा सुगंध आती रहती है। दालचीनी के पेड़ के पत्तों का उपयोग मसालों के रूप में किया जाता है। दालचीनी हमारे पाचन तंत्र को ठीक करती है, खाने के स्वाद को बढ़ाती है, जुकाम में लाभदायक है और स्त्री रोग में भी लाभदायक है। नंबर चार, जायफल के फायदे। अगर हर रोज रात में गर्म दूध में जायफल डालकर पीते हैं तो अच्छी नींद आएगी। नींद न आने की समस्या से परेशान लोगों के लिए यह एक अच्छा उपाय है। इसमें बहुत सारे मिनरल, पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम पाया जाता है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। चेहरे की झुर्रियों को हटाने के लिए थोड़ा सा जायफल पाउडर पानी या शहद के साथ मिलाकर पेस्ट बनाएं और चेहरे पर लगाएं तो चेहरा साफ हो जाता है। इससे मुहासों के दाग भी साफ हो जाते हैं। सदियों से जायफल का इस्तेमाल पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए किया जाता रहा है। अपने रोज के खाने में शामिल करेंगे तो पाचन आसानी से ठीक हो जाएगा। जायफल को घिसकर दूध में मिलाएं और हफ्ते में तीन दिन पिएं। इससे नपुंसकता की बीमारी दूर होगी। यौन शक्ति को बढ़ाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दांत दर्द में जायफल का तेल बहुत लाभकारी है। तभी तो आपने देखा होगा कि ज़्यादातर टूथपेस्ट में दालचीनी और जायफल मिलाया जाता है। दिमाग को भी तेज बनाता है। इसको खाने से कभी अल्जाइमर यानी भूलने की बीमारी नहीं होती। पेट दर्द हो तो जायफल के तेल की दो से तीन बूंद चीनी में मिलाकर खाने से तुरंत आराम होता है। नंबर पाँच, सफ़ेद मूसली के फायदे। सफ़ेद मूसली मर्दों की सेक्स संबंधी समस्याओं को दूर करती है। सफ़ेद मूसली एक ऐसी जड़ी बूटी है जो शारीरिक अक्षमता बढ़ाने के लिए काफ़ी मशहूर है।
नपुंसकता को दूर करती है। अगर आपकी शादी को काफ़ी वर्ष हो गए हैं और आपके बच्चे नहीं हो रहे हैं तो यह नपुंसकता का लक्षण है। ऐसी समस्या में सफ़ेद मूसली का इस्तेमाल करना चाहिए। शीघ्रपतन की समस्या को दूर करती है। सफ़ेद मूसली का इस्तेमाल करने से घटे हुए शुक्राणुओं की संख्या भी पूरी हो जाती है। शरीर की सेक्सुअल पावर को बढ़ाती है, वीर्य की कमी को पूरा करती है और वीर्य को गाढ़ा बनाती है। सफ़ेद मूसली का इस्तेमाल करने से शारीरिक कमजोरी खत्म होती है। पेशाब में दर्द व तनाव जैसी समस्या से भी छुटकारा दिलाती है सफ़ेद मूसली। नंबर छः, अश्वगंधा के फायदे। अश्वगंधा में मौजूद ऑक्सीडेंट्स आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने का काम करता है, जो आपको सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। अश्वगंधा डब्ल्यूबीसी और आरबीसी दोनों को बढ़ाने का काम करता है, जो कई गंभीर शारीरिक समस्याओं में लाभदायक है। सदियों से माना जाता है कि अश्वगंधा में कामोदिक गुण पाया जाता है और लोग इसे दवाई के रूप में उपयोग करते हैं ताकि उनकी जीवन शक्ति और प्रजनन अक्षमता में सुधार हो सके और यह बहुत अच्छी तरह से वीर्य में सुधार उत्पन्न करता है। इलायची के फायदे। इलायची में carbohydrate, dietary fibre, calcium, potassium, magnesium, iron और फास्फोरस मुख्य रूप से पाए जाते हैं। इनके अलावा भी इलायची में कई अन्य पोषक तत्व होते हैं जो सेहत के लिए बहुत फायदेमंद हैं। इलायची हमें पाचन से जुड़ी समस्याएं, हिचकी, सर्दी खांसी और गले की खराश, ब्लड प्रेशर कम करने में, अस्थमा, भूख को बढ़ाने, मुंह की दुर्गंध दूर करने, उल्टी और मिचली से राहत पहुंचाने में भी लाभकारी है। इलायची नपुंसकता को दूर करने और तनाव दूर करने में लाभकारी है। नंबर आठ, मुलट्ठी के फायदे। मुलट्ठी में calcium, glycyrrhizic acid, antioxidant, biotic और प्रोटीन के तत्व पाए जाते हैं, जो स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। मुलट्ठी खाने में मीठी होती है। मुलट्ठी का इस्तेमाल सदियों से होता आ रहा है। ये आपके स्वास्थ्य से जुड़ी कई सारी परेशानियों का हल निकाल देती है। मुलट्ठी के एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबायोटिक गुण अर्थराइटिस, दर्द, सूजन को कम करने में लाभकारी है। मुलट्ठी आंखों की जलन और लालपन को ठीक करने में लाभदायक है। सर्दी के मौसम में खांसी की समस्या अक्सर होती है। ऐसे में मुलट्ठी के छोटे-छोटे टुकड़े चूसने से खांसी की समस्या में राहत मिलती है। मुलट्ठी को गले में कफ होने पर भी काफ़ी लाभदायक माना जाता है।
कफ की शिकायत होने पर मुलट्ठी के चूर्ण को शहद के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। मुलट्ठी में फ्लेवेनॉइड तत्व पाया जाता है जो हमारे पाचन क्रिया को अच्छा करती है और मुलट्ठी पेट की समस्या को ख़त्म करने में भी लाभकारी है। नंबर नौ, स्किम्ड मिल्क। स्किम्ड मिल्क दोस्तों आपको पता ही है कि मलाई रहित दूध को अंग्रेजी भाषा में स्किम्ड मिल्क कहा जाता है। नंबर ग्यारह, सोया एक्सट्रैक्ट के फायदे। सोयाबीन में प्रोटीन के अलावा फाइबर, मिनरल्स और फाइटोएस्ट्रोजन्स होते हैं। इसके अलावा इसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा कम होती है। साथ ही इसमें न तो कोलेस्ट्रॉल होता है और न ही लैक्टोस। इस तरह से सोयाबीन सेहत के लिए फ़ायदेमंद है। सोयाबीन में iron, manganese, phosphorus, copper, potassium, zinc और सेलेनियम की प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सोयाबीन हेल्दी वेट गेन और वेट लूज में भी मदद करता है, बशर्ते उसे सीमित मात्रा में खाया जाए तो। सोयाबीन में फाइबर और प्रोटीन अत्यधिक मात्रा में होता है, इसलिए यह उन लोगों के लिए भी फायदेमंद है जो वजन घटाना चाहते हैं और उनके लिए भी जो वजन बढ़ाना चाहते हैं। सोयाबीन डायबिटीज़ और हार्ट डिजीज को रोकथाम करने में भी मदद करता है। इसमें मौजूद अनसैचुरेटेड फैट्स बेकार कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। इससे हार्ट संबंधी बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। सोयाबीन कई तरह के कैंसर से भी बचाव करता है। अमेरिका के कैंसर रिसर्च इंस्टीट्यूट के अनुसार सोयाबीन में मौजूद फाइबर कोलोरेक्टल और कोलोन कैंसर के रिस्क को कम करता है। सोयाबीन हड्डियों की मजबूती के लिए बेहद ज़रूरी है। अक्सर महिलाएं घुटने और कमर के दर्द की शिकायत करती हैं। ऐसा कमज़ोर हड्डियों या फिर नसों पर दबाव की वजह से होता है। क्योंकि सोयाबीन में विटामिन, मिनरल के अलावा कैल्शियम, मैग्नीशियम और कॉपर जैसे पोषक तत्व होते हैं, इसलिए यह हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। सोयाबीन बर्थ डिफेक्ट्स को भी दूर करता है। इसमें मौजूद विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और फोलिक एसिड प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही यह भ्रूण के मानसिक विकास में भी मदद करता है। नंबर ग्यारह है शुगर के फायदे। चीनी, जिसे शक्कर या शुगर के नाम से भी जाना जाता है, चीनी का नाम सुनते ही अधिकतर लोगों को लगता है कि यह डायबिटीज़, मोटापे और दांतों की समस्याओं का कारण होती है, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि चीनी न सिर्फ मीठे के रूप में ही उपयोग की जाती है, बल्कि इसके कुछ ऐसे भी फायदे हैं जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। चीनी क्रिस्टलाइज सुक्रोज यानी फ्रक्टोज और ग्लूकोज का संयोजन का एक रूप है जिसे गन्ने के रस से निकाला जाता है। चीनी के अधिक सेवन से कई प्रकार की समस्याएं हो सकती हैं, लेकिन स्वस्थ रहने के लिए थोड़ी मात्रा में चीनी का सेवन भी जरूरी होता है। चीनी ऊर्जा का उत्कृष्ट होता है। जब शर्करा रक्त में जाती है तब यह ग्लूकोज में बदल जाती है और यह कोशिकाओं द्वारा अवशोषित होती है जो ऊर्जा पैदा करने में मदद करती है। नंबर बारह, केसर के फायदे। केसर एंटीऑक्सीडेंट से युक्त होता है और इसमें पौधों से प्राप्त अन्य कई घटक मौजूद होते हैं जो प्रतिरक्षा तंत्र को फायदा पहुंचाते हैं और स्वास्थ्य में सुधार लाते हैं। रोगाणुरोधक, पाचक, तनावरोधी और दौरे रोकने में भी केसर असरदार है। केसर के अंदर पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन और विटामिन ए, विटामिन सी की मात्रा भी पाई जाती है। केसर में मौजूद मैंगनीज शरीर के ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। केसर हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। इसमें मौजूद कुछ खनिज और कार्बनिक यौगिक कैल्शियम की कमी को पूरा करने में मदद करती है। दर्द से राहत पाने के लिए भी केसर का इस्तेमाल किया जाता है। केसर खराब पेट और पेट फूलने के इलाज को ठीक करने के लिए भी केसर का इस्तेमाल लाभदायक है। कीड़े के काटने पर त्वचा पर लगने से भी आराम मिलता है। नंबर तेरह, शिलाजीत के फायदे। शिलाजीत हिमालयी क्षेत्रों में पाया जाने वाला एक काला पदार्थ होता है। भारतीय बाजार में इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। शिलाजीत का सेवन पुरुषों की मर्दानगी और संभोग अक्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है, परंतु इसके अलावा भी शिलाजीत खाने के बहुत से फायदे हैं। शिलाजीत की एक छोटी चम्मच मात्रा सेवन आपकी मर्दानगी में चार चांद लगा देगा। दरअसल शिलाजीत में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को बढ़ाने की अक्षमता पाई जाती है। इसका सेवन करने से आपकी परफॉर्मेंस टाइमिंग भी बढ़ जाती है। शिलाजीत के पाउडर को अगर आप दूध में मिलाकर पीते हैं तो इससे आपके स्पर्म काउंट में बड़ी तेज़ी से बढ़ोतरी होती है। अनिद्रा की समस्या टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी के कारण होती है, जबकि शिलाजीत खाने से यह हार्मोन बढ़ जाता है। इसलिए रात में सोने से पहले आप शिलाजीत का सेवन जरूर करें।
खून की कमी से इंसान को कई बीमारियों का सामना करना पड़ता है, जबकि शिलाजीत में आयरन की मात्रा पाई जाती है, जिसके कारण यह आपके शरीर में खून की कमी नहीं होने देता। शिलाजीत का सेवन याद करने की अक्षमता में भी बढ़ोतरी करता है। दरअसल शिलाजीत में फुल्विक एसिड पाया जाता है। यह एसिड दिमाग की कार्यक्षमता में बढ़ोतरी करता है और मेमोरी पावर को बूस्ट करता है। बीमारियों से बचे रहने के लिए ज़रूरी है कि आपकी इम्यूनिटी पावर मजबूत हो। शिलाजीत एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है, जिससे आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है। लंबे समय तक जवां दिखने के लिए भी शिलाजीत काफ़ी फायदेमंद होता है। इसका सेवन करने से यह एक एंटी एजिंग एजेंट के रूप में कार्य करता है, जिसके कारण बढ़ती हुई उम्र के असर को निष्क्रिय कर देता है। डायबिटीज जैसी बीमारियों से ग्रसित लोगों के लिए शिलाजीत रामबाण औषधि साबित होता है। एंटी डायबिटिक गुण के कारण यह डायबिटीज़ के उपचार और इसके जोखिम को कम करने में मदद करता है। तो दोस्तों, इन सभी इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके एक्स golden milk powder का निर्माण किया गया है। यह दूध ताज़े दूध के समान है। यह protein, calcium, vitamin A, vitamin B सहित दूध है।
तो दोस्तों, एक्स golden milk powder का इस्तेमाल कैसे करना है? तो दोस्तों, जैसे हम अपने घर में दूध का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही एक्स golden milk powder दूध का इस्तेमाल करना है। हमें क्या करना है, एक चम्मच एक गिलास पानी में घोलकर इसे पीना है, वह चाहे किस समय भी पिए, जैसे हम अपने नॉर्मल दूध को पीते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना। तो दोस्तों, अगर आपको प्रोडक्ट से रिलेटेड किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अपनी जीमेल आईडी और व्हाट्सअप नंबर शो कर दूंगा, आप मुझे वहां भी संपर्क कर सकते हैं। और दोस्तों।